हे गाइस, एक और वैकेंसी के साथ हम आपके सामने पेश हुए हैं। जी हाँ, ये वैकेंसी आप देख सकते हैं पीजीटी लेवल पे लिख ली है, TGT, counsellor and wellness teacher और पीआरटी लेवल पे निकल रखी है। अगर आप देखोगे पीजीटी को लेवल एट की पे स्केल दे रहे हैं और काफ़ी अच्छी सैलरी दे रहे हैं। आपको ग्रॉस ये दे रहे हैं seventy four thousand one hundred, यानी कि आपका लेवल सेवन्थ पे सेंट्रल सीपीसी के अकॉर्डिंग ये दे रहे हैं। टीजीटी पे लेवल सेवन के अकॉर्डिंग दे रहे हैं, लेवल सेवन जो आपकी जॉब निकलती है उसके अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे तो सेवेंटी थाउजेंड फिफ्टी रुपये दे रहे हैं और काउंसलर को fifty five thousand eight hundred rupees ही दे रहे हैं, जो कि आपको पीआरटी को भी मिल रहे हैं। तो देखिए, अगर आप इस एडवर्टाइजमेंट से भी देख सकते हैं कि काउंसलर की इतनी ज़्यादा मैं कह सकता हूँ वैल्यू नहीं है। ऑल्दो जो काउंसलर की बात होती है वो हम पीजीटी लेवल पे करते हैं, बट यहाँ पर अगर आप देखोगे पीआरटी और काउंसलर टीचर को एक जैसी ही यहाँ पर सैलरी मिल रही है। तो इस वीडियो में बात करेंगे कि कहाँ से वैकेंसी आई है, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि फ्यूचर में आपको वीडियो सबसे जल्दी और आसानी से मिल सके। तो आइए देखते हैं ये वैकेंसी कहाँ से आई है। देखिए, ये वैकेंसी आ रही है आपकी जवाहर विद्या मंदिर श्याम शामली और रांची से ये आपकी वैकेंसी आ रही है। यहाँ पर आप देखते हैं किस किस पोस्ट में कितनी के लिए रखी। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर यानी कि पीजीटी टीचर में चार वैकेंसी निकल रखी है रेगुलर बेसिस पर, यानी कि आपके ये परमानेंट वैकेंसी है। पीजीटी के लिए एक पोस्ट है। आपको क्या चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन चाहिए फिजिक्स के अंदर, या फिर आपके पास ग्रेजुएशन हो फिजिक्स में as a honours subject and BEd हो फ्रॉम ए रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी। कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया हुआ है यहाँ पर। पीजीटी मैथ में भी यहाँ पर आप देख सकते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन मांग रखी है, कोई वैकेंसी आप कह सकते हैं कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया हुआ है। पीजीटी इकोनॉमिक्स में दो वैकेंसी हैं, सेम क्राइटेरिया, कोई भी आपसे यहाँ पर एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया हुआ है। टीजीटी मैथ में भी देख सकते हैं तो आपने मैथ्स ऑनर्स कर रखा हो, कोई यहाँ पर एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। And same goes for the TGT English. But जब हम बात करते हैं आपके काउंसलर की, यहाँ देखिए काउंसलर एंड वेलनेस टीचर में एक पोस्ट निकल रखी है। आपको ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए psychology के अंदर। आपके पास डिप्लोमा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं करियर एंड guidance counselling के अंदर। Minimum of the three year of the experience, तो यानी कि अगर आप देखोगे यहाँ पर देखिए काउंसलर की पोस्ट है, पीआरटी के बराबर सैलरी दे रहे हैं, लेकिन इन्होंने यहाँ पर एक्सपीरियंस कितना मांग लिया है, तीन साल। वहीं पर ही जो उससे एक हम, हम कहते हैं पीजीटी की पोस्ट है, इससे ज़्यादा वेटेज है, इनसे ज़्यादा पैसे दे रहे हैं, जो आपकी सैलरी उससे ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पर कोई भी नहीं लिख रखा है कि आपको कितने साल का एक्सपीरियंस चाहिए। काउंसलर के लिए आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, सैलरी भी वो आपको कम दे रहे हैं। तो अगर आप लोग अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, एक ही पोस्ट है। प्राइमरी टीचर के लिए देखिए एक पोस्ट के लिए इंग्लिश के लिए, पीआरटी हिंदी के लिए दो पोस्ट है, एक पोस्ट निकल रखी है आपकी मैथमेटिक्स के लिए, ईवीएस के लिए भी एक पोस्ट है, संस्कृत के लिए भी एक पोस्ट है। क्या क्या करा हुआ हो पीआरटी में, आपने ग्रेजुएशन कर रखी हो, प्लस आपके पास डीएलएड या फिर बीएड हो, कोई भी यहाँ पर भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया हुआ है।
अब बात करते हैं जनरल एसेंशियल क्राइटेरिया। एज अगर आपकी देखें तो 40 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। टीचिंग एक्सपीरियंस में अगर आप देखोगे minimum three year of the teaching experience आपसे मांगा गया हुआ है। Example PGT physics, PGT math, PGT economics have minimum, देखिए यहाँ पर अब इन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है, ऊपर नहीं लिख रखा था कि इनके पास भी तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, राइट। एज रिलैक्सेशन आपको यहाँ पर मैक्सिमम फाइव ईयर का मिल सकता है अगर आप जे जे वी एम स्कूल मैनेजमेंट की तरफ से डिजर्विंग कैंडिडेट होते हो, यानी कि आपको फोर्टी फाइव ईयर तक ये रिलैक्सेशन दे सकते हैं। All candidate have to submit the proof of the teaching experience which must be fail falling within ten year before the date of the admit, यानी कि दस साल के अंदर का वो आपके पास टीचिंग एक्सपीरियंस हो, उससे पहले या उसके बाद का ना हो। Internal JVM staff member में also apply for the above any one post, जो अगर इंटरनल जेवीएम के स्टाफ मेंबर है वो भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और जिन्होंने तीन साल कंप्लीट कर रखे हो जवाहर विद्या मंदिर के अंदर। अब देखिए सैलरी मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग ये आपको मिलेगा। पीआरटी, काउंसलर, टीजीटी, पीजीटी, इसके लिए आपको यहाँ पर तीन साल का चाहिए एक्सपीरियंस। पीजीटी के लिए यहाँ पर लिख रखा है और देखिए टीजीटी के लिए यहाँ पर कोई एक्सपीरियंस नहीं लिखा हुआ है, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। काउंसलर के लिए मैं बता चुका हूँ आपको, यहाँ पर तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। एप्लीकेशन फ़ी की अगर हम बात करें तो हज़ार रुपये यहाँ पर एज ए डिमांड ड्राफ्ट आपको पेड करनी पड़ेगी। तो थाउजेंड रुपये देखिए मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा है। और कैसे अप्लाई करना पड़ेगा आपको वो भी हम दिखा देंगे। आपको ऑनलाइन कैरियर सेक्शन में जाकर यहाँ पर अप्लाई करना पड़ेगा या फिर आप इस इसको क्यूआर कोड को स्कैन करके बता सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है duly fill application above the mentionation बीस तारीख नवंबर की दो बजे से पहले पहले पहुंच जाना चाहिए, यानी कि अभी आपके पास पूरा एक महीना है। एक महीने के अंदर आप सोच समझ के हज़ार रुपये की बात है तो उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर भेजना होगा। यहाँ पर देखिए उन्होंने लिखा रखा है online form and send the online form after the self attestation करके आप जब आप फॉर्म फिल कर दें उसके बाद आपको उस फॉर्म को प्रॉपर फिल करके हज़ार रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बनवाकर, डिमांड ड्राफ्ट किस पे बनेगा, the principal Jawahar Vidya Shamli PO Doranda Ranchi Jharkhand, ये जो उन्होंने एड्रेस दे रखा है यहाँ तक, यहाँ तक आपको इसका डिमांड ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा और 20 नवंबर से पहले पहले आपको यहाँ पर भेजना पड़ेगा, ठीक है। तो कैसे भेजना है आइए वो भी देख लेते हैं। इनकी मेन वेबसाइट पे चलते हैं। ये इनकी मेन वेबसाइट है। जैसे ही आप गूगल पे जवाहर विद्या लिखोगे उसके कैरियर सेक्शन में जाते ही आपको मिल जाएगा। कैरियर सेक्शन में देखिए सबसे पहली एडवर्टाइजमेंट जब आप इसको क्लिक करते हो तो आपके पास ये लिंक ओपन हो जाता है। यहाँ पर इन्होंने बता रखा है किस किस में कितनी वैकेंसी है। उसके बाद यहाँ से आपको रजिस्टर करना पड़ेगा और रजिस्टर करके आपको फॉर्म फिल करना पड़ेगा। फॉर्म फिल करके उसका प्रिंट आउट निकालना है, डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है और फिर उनके एड्रेस पे भेजना है।
तो आई होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर वीडियो पसंद आई है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। We will meet in the next video. Till then keep smiling, keep gathering lots of memory. This is Caffeine Shot. Have a great day. Thank you all of you.